आज का विषय है फरवरी में इन पांच राशियों पर आ सकता है संकट, ज्योतिष के कुछ उपाय आएंगे आपके काम। हमेशा समय आपके अनुकूल, जो ऐसा जरूरी नहीं होता। कई बार समय आपको जीवन में कुछ उतार चढ़ाव भी दिखाता है। ऐसे ही ज्योतिष की माने तो हर एक महीने में जहां कुछ राशियों के जीवन में सकारात्मक प्रभाव होते हैं, वहीं कुछ राशियों को समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। हम आपको हर महीने ऐसी ही राशियों के लिए कुछ ज्योतिष उपायों के बारे में बताते हैं। आइए अब जानते हैं कि फरवरी के महीने में ऐसी कौन सी राशियां हैं जिनके जीवन में प्रतिकूल प्रभाव हो सकते हैं और समस्याएं आने के संकेत हैं। साथ ही उन राशियों के लिए क्या उपाय हैं। मिथुन राशि, फरवरी का महीना वैसे आपके लिए एक अच्छा समय हो सकता है, लेकिन आपको सेहत से जुड़ी कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आपको कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या ना हो, इसलिए अपना ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। कोशिश करें कि कोई भी स्वास्थ्य समस्या होने पर डॉक्टर से संपर्क करें और खुद को नज़रअंदाज ना करें। समय के प्रति सच्चे रहें और जीवन में नवीनता को अपनाएं। आपके लिए आने वाला समय थोड़ा समस्याओं भरा हो सकता है। किसी बड़ी यात्रा की योजना ना बनाएं और बड़े निवेश से बचें, क्योंकि आपको सफलता मिलने का मिलने के योग कम है। ज्योतिषीय उपाय, किसी भी बड़ी समस्या से बचने के लिए आपको सोमवार के दिन शिव मंदिर में शिवलिंग का जलाभिषेक करने की सलाह दी जाती है। यदि आप कच्चे दूध से शिवलिंग का अभिषेक करेंगे तो बेहतर परिणाम मिलेंगे। नंबर दो, कर्क राशि, फरवरी के महीने में आपके लिए उपचार और परिवर्तन की यात्रा जारी है। इस महीने आपके जीवन में गहरे बदलाव आने की संभावना है। आपके जीवन में कुंभ राशि में अमावस्या आपको उन सीमाओं से आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रही है जो आपके डर के कारण हो सकती है। इस बीच पूर्णिमा मानसिक बाधाओं पर प्रकाश डाल रही है जो आप जो आपके और दूसरों के साथ आपके संबंध मधुर बनाने में बाधा बन सकती है। अपनी आवश्यकताओं के बारे में बेझिझक बताएं। वो दैनिक अराजकता को अपने विकास में बाधा न बनने दें। इस परिवर्तनकारी ऊर्जा को अपनाएं और इसका उपयोग खुद को आगे बढ़ाने के लिए करें। ज्योतिषीय उपाय, इस महीने किसी जरूरतमंद को अन्न और वस्त्र का दान करें। गरीबों को समर्थन अनुसार भोजन कराएं। सिंह राशि, फरवरी के महीने में रिश्ते अपने केंद्र स्तर पर हैं। आप आपको रिश्तों को बनाए रखने के लिए बनाए रखने में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आपको बिना वजह मतभेदों का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप विवाह के लिए साथी की तलाश में हैं तो अभी थोड़ा इंतजार करने की जरूरत है। किसी भी बेवजह बहस से बचें और साथी के साथ सामंजस्य बनाए रखने की कोशिश करें। इस महीने सूर्य कुंभ राशि से मीन राशि में प्रवेश करने वाले हैं, इसलिए आपके विकास के लिए इन रिश्तों को बेहतर बनाना जरूरी है।
ज्योतिष उपाय, माता गौरी की नियमित पूजा करें और उन्हें श्रृंगार की सामग्री अर्पित करें। यदि आप विवाहित नहीं हैं तो माता को लाल चुनरी चढ़ाएं। कन्या राशि, फरवरी का महीना आपके लिए पूरी तरह से अनुकूल नहीं है और आपको कुछ समस्याएं हो सकती हैं। आप अपने जीवन को एक साथ खींचने के लिए प्रेरणा की तलाश करें। बुध शासित व्यक्ति के रूप में आपका दिमाग अक्सर विभिन्न जिम्मेदारियों और कार्यों से भरा रहता है। हालांकि इस महीने सारा ध्यान आपके काम और स्वास्थ्य पर केंद्रित करने की जरूरत है। अब समय आ गया है आप उन आदतों पर अंकुश लगाएं। अपनी राशि में पूर्णिमा का पर्व कुछ तनाव ला सकता है, क्योंकि आपको एहसास हो सकता है कि आप अपने सबसे बड़े दुश्मन हो सकते हैं। उपाय, अगर आप समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो आप शनि मंदिर में दीपक जलाएं। तुला राशि, फरवरी में वैलेंटाइन डे के साथ यह महीना आपके लिए प्यार और जुनून से भरा होने वाला है, क्योंकि यह समय शुक्र द्वारा शासित है। इसलिए आप यह सुनिश्चित करने सुनिश्चित करने के लिए बाध्य महसूस करेंगे कि आप जिन संबंधों को बढ़ावा दे रहे हैं वो आपके लिए अच्छे हैं या नहीं। इस महीने आपको अमावस्या तिथि के दौरान कोई नया प्रेमी मिल सकता है, लेकिन आप उससे मेलजोल बढ़ाने से पहले सोच समझकर निर्णय लें। किसी भी नए रिश्ते में इस दौरान ना पड़ें, आपके लिए समय अनुकूल नहीं है। आपको कोई भी बड़ा निर्णय लेने से बचने की आवश्यकता है। ज्योतिषीय उपाय, आप हनुमान जी को चोला चढ़ाएं और मंगलवार के दिन घर में सुंदरकांड का पाठ करें। जिन राशियों के लिए फरवरी का महीना उत्तम नहीं है, उन्हें परेशान होने होने की बजाय इन उपायों को आजमाना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए।